तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपर इस्टूडियो मास्ट का SMB 1545 स्पीकर के बारे में जो कि आप क्लोज लुक देख सकते हैं आपर इस्टूडियो मास्टर प्रोफेस्टनल यहापर इस्टिकर दवारा मेंसन कर दिया गया है और यह 450 वार्ड अर्मेस पार में है और मेंगनेट में साला डिटेल्स आपको देखने को मिल जाता है यहर वेंटिलेशन के लिए होल भी देखने को मिल जाते हैं साथी साथ हैं आपर मोडल अब देख सकते हैं SMB 1545 और इसका जो है स्पीकर का मोडल नंबर हो जाता है इंबिडेंस एटोम से फ्रिक्वेंसी वगरे साला चीज आप देख सकते हैं आपर मेंसन कर दिया गया है हम बात करेंगे इस स्पीकर का प्राइस कितना होगा इस पैसिफिकेशन इस वाले स्पीकर में हमें क्या क्या देखने को मिल जाते हैं साथी साथ हम बात करेंगे इसको हम डूल टॉप में लगाते हैं तो हम कितने वाट का एचिप का यूज़ करेंगे और हम बात करेंगे इसके लिए amplifier अगर हम यहाँ पर दो टोप चलाते हैं या फिर चार्ट टोप के लिए अगर हम amplifier लेना चाते हैं तो हम कितने वाट का amplifier लेंगे और यहाँ पर आपर इस speaker का quality आप देख सकते हैं चेसिस आप देख सकते हैं काफी अच्छा डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है तो चले फिर हम बात कर लेते हैं इस वाले speaker का price और specification और amplifier हम कितने वाट का use करेंगे तो पहले हम बात करते हैं studio master का SMB 1545 का specification details तो यहाँ पर जो type है वो mid bass है मतलब इस speaker type हो है mid bass और power जो है वो 450W RMS power में आपको देखने को मिल जाता है frequency range 40Hz से लेकर के 3500Hz तक frequency आपको देखने को मिल जाता है इस speaker में impedance 8 ohms के उपर काम करने वाला है sensitivity यहाँ पर 97 dB देखने को मिलता है voice coil आपको 100 mm मतलब की 4 inch का copper आपको देखने को मिल जाता है और इसमें outside voice coil use किया गया है इसमें in out नहीं है इसमें out voice coil आपको देखने को मिल जाता है net weight के बार हम बात करेंगे तो speaker का net weight आपको 10 kg 600 gram का एक speaker का weight देखने को मिल जाता है speaker का price के उपर हम बात कर लेते हैं तो speaker का price हम बात करें तो इसका price 10,400 रुपे approach price आपको बढ़ सकता है और यह MRP price मैंने आपको बताया है market में आपको कम में भी मिल सकता है क्योंकि यह MRP price मैंने आपको बताया है 10,400 रुपे एक speaker का price बताया है फिलाल हम बात कर लेते हैं अगर हम इसको dual top में चलाते हैं तो हम कितने word का HF का use करेंगे तो हम यहाँ पर dual top यूज़ करते हैं या फिर बनाते हैं तो यहाँ पर आपका जो speaker हो जाता है वो 450 word RMS mark का हो जाता है जिसमें कि आपका दो speaker एक top में रहगा तो हम यहाँ पर 80 word का HF के साथ इस वाले column को जो है हम बना सकते हैं लेकिन यहाँ पर 4 इंच voice coil है तो आप इसमें 100 word का जो है HF यूज़ करें जो कि आपको काफी चत्रो देहने को मिल जाए तो यहाँ पर कुछ इस परकार से आपको HF लगाना है और हम बात करते हैं इसके load calculation के उपर यहाँ पर हम बात करते हैं दो column के बारे में जैसे कि दो dual top अगर हम चलाते हैं तो हम कितने वाट का amplifier का यूज़ करेंगे जो टॉप चला सकते हैं और काफी अच्छा हमें sound quality मिल जाएगा अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर amplifier दूसरे amplifier के उपर जैसे कि हम 4 टॉप चलाते हैं तो हम और कौन सा amplifier का यूज कर सकते हैं तो यहाँ पर जो है हम 4 टॉप यूज करते हैं या फिर 4 टॉप लगाते हैं तो हम amplifier लेंके कम से कम 400 चले गर के 45 टॉट का amplifier में हम इसको लगा सकते हैं जैसे कि हम 400 ट का amplifier यूज करेंगे तो यहाँ पर आपको load जो हैर वो matching रहता है और best sound के लिए बात करें तो best sound के लिए आप यहाँ पर 45 watt के amplifier यूज़ कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर आहुजा का LX से 45 वो भी हम लगा सकते हैं या फिर हम यहाँ पर stranger का SPB4 के या फिर SPB5 के भी हम यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर बहुत सारे option आपके पास हैं जो कि आपको बहुत सारे ब्रैंड आपको देखने को मिल जाते हैं Airons का भी amplifier आपको देखने को मिल जाएगा तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं या फिर आप sound stand के तरफ भी जा सकते हैं CA18 amplifier यूज़ कर सकते हैं तो कची इस प्रकार से आपको amplifier लगाना पड़ेगा चार टॉप के लिए जो कि 4000W से उपर का amplifier होना चाहिए कम से कम आप 4000W का लगा सकते हैं अब हम बात करते हैं तो सारा detailsman आपको दे दिया है Studio Master का SMB 1545 speaker के बारे में तो यहाँ पर छोटा सा क्यूक review था और वीडियो कैसा अलगा निचे कमेंड बॉक्स में बताएगा और वीडियो के लाइक से रोचनल को सब्सक्राइब कर जाएगा किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट कर सकते हैं फिलाल मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन्दिमात्राम